नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। आज हम एक व्यक्ति जिनकी उम्र तैंतीस साल होने वाली है उनके हाथ का विश्लेषण करेंगे और देखेंगे क्या सही और गलत निकल के आता है। इनका क्वेश्चन है कि अच्छी नौकरी कब तक मिलेगी, व्यापार करूं वो अच्छा चलेगा नहीं चलेगा, विदेश यात्रा हो सकती है, अपना मकान खुद का कब तक होगा। और 2 लड़कियां हैं, 2 बच्चियां हैं और एक लड़का पूछना चाहते हैं कि वो होगा तो कब होगा। और दूसरा नौकरी पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा कि नौकरी से रिलेटेड चीज़ों पर ज़्यादा कीजिएगा। अब देखो हाथ क्या कह रहा है, इस चीज़ों को ज़रा समझो। ये क्या, ये क्या रेखा है, ये क्या रेखा है सर? ये प्रोग्रेस लाइन होती है, हम सब ने यही सीखा है। अच्छा जी, अच्छा, अच्छी बात है, प्रोग्रेस लाइन आपने ये सीखा है। लेकिन यहाँ पर इन रेखाओं का मतलब क्या है, इन रेखाओं का क्या मतलब है? It means ये जो टाइम पीरियड है, ये टाइम पीरियड पर पीछे से रेखा निकल के आ रही है और यहाँ तक टच हो रही है, जो कि यहाँ तक आगे जा रही है। ये भी तो एक लिंक भगवान ने जोड़ रखा है। ये कौन है? जब यहाँ से कोई रेखा निकलती है तो वो पुश्तैनी होती है, पुश्तैनी, उसका लाभ इन्हें मिलेगा मिलेगा पुश्तैनी का, पहली बात तो। दूसरा, यहाँ पर कोई बीमारी की रेखा भी आई हुई है। ये जो टाइम पीरियड है ये ग्यारह का है, ये दस का है। तो दस से कोई ना कोई प्रॉब्लम हेल्थ वाइज किसी की खराब थी, ग्यारह में ज़्यादा और बारह में ज़्यादा। ये चीज़ समझ आ गई? ये चीज़ समझ जी समझ है। अब इन रेखाओं का मतलब समझ लो। ये रेखा क्या होती है, ये किस रेखा पर ये रेखा ने कट लगा रखे हैं, यव के निशान बना रखे हैं। सर ये तो एक ट्रायंगल बना हुआ है, ट्रायंगल से ये रेखाएं इंडिकेट कर रही हैं। कुछ पढ़ाई में में ज़्यादा शार्पनेस नहीं है, तो ये पंद्रह और सोलह साल आ गया। ठीक है जी, ठीक है। अब फिर देखो ये रेखाएं अब क्या इंडिकेट कर रही है। देखो कहीं ना कहीं कोई बीमारी की रेखा जो है ना वो भी लगी हुई थी, ऐसा नहीं था कुछ ना कुछ बीमार व्यक्ति यहाँ पर, ये जब रेखाएं दो जुड़ती हैं तो एक तो ये माइंड माइंड को भी परटर्ब्ड रखती हैं, डिस्टर्ब्ड रखती हैं। ये इक्कीसवां साल है, ये इक्कीस साल की रेखा के बाद एक छोटा सा एक यव का निशान और कोई रेखा पीछे से ये जो है ये समथिंग निकल के डिस्टर्बेंस आ रही है, तो ये क्या दिखा रही है? यानी इक्कीस और बाईस के बीच में किसी की हेल्थ खराब हुई हुई होगी और ये रेखा जब यहाँ गई तो ये आप बाईसवें साल पर आप बाहर भी गए हैं, तो यानी इक्कीस और बाईसवें साल पर कोई बीमार हुआ, इनके दादाजी की डेथ हुई।
ठीक है, ये चीज समझ आ गई। ये 21, ये 22, ठीक है, ये रेखा यहाँ पर मुड़ गई। ये एक तेईस, चौबीस, पच्चीस। अब ये चौबीस पच्चीस रेखाएं जो है ना, ये बच्चों से रिलेटेड इंडिकेशन, क्योंकि पिक्चर इतनी साफ नहीं है बट लेकिन पता लग रहा है। ठीक है, जितनी ज़्यादा पिक्चर साफ दोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब 24 और 25 में यहाँ पर जॉब से रिलेटेड चीज़ें भी दिख रही हैं। क्यों दिख रही हैं? क्योंकि यहाँ पर ये रेखा इसके साथ टच है, इसलिए दिख रही है। ठीक है, ये चीज़ समझ आई। अब ये वाली जो डिस्टरबेंस है ये क्या कहती है कि यार जॉब तो लग गई लेकिन यार मुझे उसमें सेटिस्फेक्शन नहीं आ रही, मैं ना उसे छोड़ना चाह रहा हूँ, चलो वो 25 में छोड़ूँ, नहीं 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 यार थोड़ा और बढ़ा लेता हूँ, मैं ना 26 साल तक उसे कोशिश करता हूँ कि 26 तक तो टिकाऊँ। ये वाला क्या माइंड चेंज हो रहा है, माइंड चेंज हो रहा है, ये देख रहे हो डिस्टर्बेंस पे, डिस्टर्बेंस पे आ रही है समझ आ रही है। ठीक है, जैसे ही ये रेखा मुड़ी, ये है 27वां साल। अब इसी रेखा के साथ ये रेखा मिलके चल रही है। मैं कहूँगा ट्रैवलिंग ज़्यादा हो गई भैया 27 में, आप कहीं गए? नहीं सर गए तो नहीं था। मैंने कहा कहीं ज़्यादा दूर जाते थे क्या, अप डाउन? हाँ हाँ sir, up down up down up down up down. ठीक है, समझ में आई? आ गई जी सर, बिल्कुल समझ में आ गई। 27वां साल, 28वां साल, 29वां साल, यहाँ तक। 30वें साल पर जैसे ही आओगे आप तो क्या होगा? ये 30वां साल किस लिए है? जॉब के लिए है। यानी 29 और 30 के बीच बीच में आप जॉब छोड़ दोगे 29 में, तो ये एक रेखा यहाँ पर डिस्टरबेंस की रेखा निकल गई थी। 30 में आप जॉब पकड़ी। ठीक है, अब चलते हैं आगे। हमने क्या कहा था, 29 में छोड़ेंगे, 30 में जॉब। ये 31वां साल जो जैसे ही आया, ये डार्क रेखा है ना यहाँ पर, ये गड़बड़ है। यहाँ पर डार्क कभी नहीं होना चाहिए, यहाँ नुकसान होता है, पैसों का नुकसान, जॉब में परटर्ब्ड डिस्टर्ब्ड आदमी बहुत कुछ होता है, इस जगह पर नहीं आना चाहिए। तो ये 31वां साल, ये 32वां, यहाँ पर डिस्टर्बेंस है, ये रेखा मुड़ रही है 33, यार बहुत हो गया यार, अब मुझे क्या करूँ, कोई ना कोई यार या तो जॉब चेंज करूँ या मुझे बिजनेस करूँ, क्या करूँ, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा। यहाँ तक तो पहुंच गए। अब बात आती है बच्चे की बात आती है। अब वैसे तो 34 और 35 साल अच्छा है, यानी चौंतीस और पैंतीस साल अच्छा है, जो दिक्कत है वो तैतीस साल तक दिक्कत है, ठीक है। चौंतीस और पैंतीस पर मैं ये वाली रेखा का एक तरक्की का साइन ये सोच रहा था कि ये रेखा जुड़ी हुई है, ये जुड़ी हुई नहीं है। अगर आपने बच्चा करा इस टाइम पीरियड पर तो ये पॉसिबिलिटी दिख रही है कि ये लड़की होगी। ये देख लो, यहां पर भी डिस्टरबेंस है, ये वो डिस्टरबेंस नहीं है, ये बच्चे की डिस्टरबेंस है। एक आघात लगता है कि एक और हो गई, तीसरा बच्चा भी हो गया। तो it means मैं आपकी लाइफ में लड़कियां ज़्यादा देख रहा हूं बनिस्बत लड़के के। इस चीज़ का ध्यान रख लीजिएगा, ठीक। पहले मैंने सोचा था ये लड़के का फॉर्मेशन है, ये एक तरक्की का साइन बना हुआ है, तो ये एक रेखा जो है ये इंडिकेट कर रही है इस रेखा के साथ मिलकर। नहीं, मैंने जब इसे देखा, पीछे देखा, नहीं यार मुझे तो ये डिस्टरबेंस की रेखा लग रही है, नहीं नहीं नहीं। तो यानी तैंतीस चौंतीस साल आपकी लाइफ में वैसे तो नौकरी के लिए अच्छा है, बट बच्चे के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा नहीं है। अब यहाँ पर ये रेखाएं भी तो जुड़ रही हैं, ये डिस्टरबेंस भी तो है, ये डिस्टरबेंस भी तो है, ये भी तो है। It means इस समय तक तो बच्चे अगर करोगे तो दिक्कत। अब यहाँ पर क्या-क्या दिक्कत है इसे समझते हैं। आपने इस चौंतीसवें साल पर बिजनेस करना था, ठीक है, तो दिक्कतें आनी थी, तो वो तो ड्रॉप ही कर दो, आपको बिजनेस में करवाने ही नहीं दे रहा जब ये वाली चीज़ें देखी हैं तो। क्योंकि यहाँ पर जब ये रेखाएं इंडिकेट कर रही हैं कि कोई कोई ना कोई मिलेगा, पार्टनरशिप पे काम करोगे, तो ये, ये वाला एक स्क्वायर बने, कोई पार्टनरशिप में काम करोगे जिसमें आगे दिक्कतें आएंगी, तो इसलिए वो तरक्की का साइन बना दिया गया था कि थोड़ी बहुत टाइम पीरियड पे आपको अच्छा लगे, लेकिन नहीं नहीं नहीं। तो चौंतीस और पैंतीस में आपको नौकरी तो मिलेगी। अब नौकरी में तकलीफ जकर आती है तो छोड़ना नहीं, मुद्दा समझ लो, मुद्दा समझ लो, क्योंकि यहाँ पर भी डिस्टरबेंस चल रही है नहीं चल रही है। तो आप ये देखो कि ये एक हमारी लाइफ में हम पहुंच गए थे इस, इस टाइम पीरियड पर, मैं आपको दिखाता हूँ, ये तैंतीसवां साल था, तैंतीस चौंतीस पैंतीस। तो it means ये रेखाएं क्या चल रही हैं, ये वाली रेखा इसके साथ मिल रही थी, मैंने कहा मिल रही है, लेखा ध्यान से देखा नहीं मिल रही, तो चौंतीस पैंतीस बच्चे के लिए सही नहीं है, ये याद रख लीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक चीज़ों को देखा था, यहाँ ट्रायंगल बना हुआ है, नो डाउट आप कोई काम शुरू करोगे, ये उससे रिलेटेड चीज़ें थी।
वो तो एक अलग मैटर है, बट लेकिन बच्चे से रिलेटेड कोई भी भाग्य रेखा, अगर कोई भी रेखा भाग्य रेखा के साथ टच होगी तभी तो बच्चा होगा, ठीक है ना, वो लड़का होगा तभी। इट मीन्स ये नहीं हो रही है तो ये एक दिक्कत आ सकती है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, यहाँ ट्रायंगल बना हो और इस ट्रायंगल पर ऐसे ऐसे निशान आ जाए तो इसका मतलब ये होता है कि बच्चे का एडमिशन हो जाएगा, नौकरी लग जाएगी सपोज, लेकिन इंटरव्यू कॉल नहीं आएगा, कुछ नहीं होगा, यानी इस ट्रायंगल को नुकसान पहुंचा दिया गया है। रिटन टेस्ट पास है, बाकी नहीं हुआ, ठीक है, इंटरव्यू में फेल हो गए, तो ये, ये दिक्कतें आ सकती हैं। तो उसके बाद ये देखो ये क्या कर रही हैं, ये रेखाएं क्या कर रही हैं, ये देख रहे हो ये क्या कर रही है, ये, ये दिक्कतें दे रही है ना। तो आपको सैंतीस साल तक थोड़ा सा संभल कर रहना है, सैंतीस साल तक, ठीक है। अब सैंतीस से चालीस साल के बीच में ये चालीसवां साल आ रहा है, यानी सैंतीस पे आप अगर सपोज आप मूव करते हो एक जगह से दूसरी जगह पर जाने की, ट्रांसफ़र करने की या अपनी नौकरी को शिफ्ट करने की, तो आप कर सकते हो। अगर आपने बिजनेस किया होता तो ये सैंतीस साल तक चलता, जिसमें कि आपको तकलीफ आपको मिलती मिलती, ये चीज समझ आ गई। और सैंतीस से चालीस साल के बीच में चालीसवें साल पर आप चेंज करोगे, क्योंकि ये रेखा यूं करके आई है ना, चेंज करोगे। अब ये रेखा नीचे निकलती है तो क्या करती है, ये बीमारी भी देती है, खर्चे भी निकालेगी। तो चालीस और इकतालीस साल एक्सपेंडिचर का हो गया। अब ये रेखा मुड़ के गई थी ना, तो माइंड चेंज हुआ, हुआ नहीं हुआ, चालीस इकतालीस। अब ये रेखा ने यहाँ बनाया तो अब पीछे देखना कि अरे सर ये तो रेखा पीछे से कुछ ऐसी इंडिकेशंस दे रही है, समथिंग की कुछ इन्वेस्टमेंट या समथिंग, क्योंकि ये एक स्क्वायर और ये ट्रायंगल्स बन रहे हैं, तो हाँ कुछ हो सकती है यहाँ पर, ठीक है। अब फिर ये देखो ये ट्रायंगल सा बना हुआ है ना, ऐसे करके बना है, ये, ये बना हुआ है पतला सा, हाँ बना हुआ है। तो ये चालीस था, ये इकतालीस था, तो ये तो समझ आ गया इकतालीस। बयालीसवां साल ये जो है ये क्या कहता है, ये कहता है रिश्तों में समथिंग कुछ होगा, समथिंग कुछ होगा। और एक और याद रख लेना इस वाले टाइम पीरियड को, अड़तीसवें साल पर मुझे ऐसा लग रहा है कि हेल्थ इश्यूज भी आएंगी, ठीक है, अड़तीसवें साल पर हेल्थ इश्यूज भी आएगी, कुछ डिस्टरबेंस मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। एनीवे देख रहे हो आप जी। अच्छा, अब ये क्या मैंने लिखा था कि आपकी लाइफ में ये जो है रिश्ते बचा के चलना है, यहाँ कुछ होगा, डेफिनेटली होगा। अब ये क्या हो सकता है? देखो, ऐसा हो सकता है कि किसी को, आपको भाई को पैसों की ज़रूरत पड़ी, आपने दे दिए, या आपको पड़ी तो उसने दे दिए, लेकिन उसे ज़रूरत पड़ी तो उसने मांगे, आपने नहीं दिए, आप ये ऐसे वाइस वर्सा हो सकता है। तो उस वक्त कोई रिलेशन खराब ना हो, इस चीज़ का ध्यान देना है। अब क्यों कहता हूँ यहाँ पर खर्चे आ रहे हैं, बीमारी आ रही है। ये रेखा जब नीचे निकलती है ना तो ये एक काल यहाँ पर डिस्टर्बेंस दिख रहा है, ये दिख रहा है, तो ये आपको डिस्टर्ब्ड करेगी। लेकिन जब ये बनी है तो इसके साथ स्क्वायर भी बने हैं, इसके साथ स्क्वायर बने हैं तो ये 46 साल तक की रेखाएं हैं। अब 46 साल के बीच बीच में ये रेखाएं क्या करना चाह रही हैं, क्रॉस लगा के बैठी हैं, यानी कुछ गलत भी हो सकता है ना। इसलिए मैंने कहा था कि बच के चलो। अब ये क्यों कहा, आप बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस में घाटा हो रहा है, यानी बिजनेस नहीं करना। इस एनालिसिस का मतलब ये है 46 साल तक बिजनेस नहीं करना है, ये लिख लीजिएगा, लिख लीजिएगा। 46 साल से तक आपने काम नहीं करना है। इस वाली रेखा ने देखो ये खर्चे निकाल रही थी, सब कुछ कर रही थी, कर रही थी, ये रेखा इनके साथ टच है, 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 ये देखो यहाँ पर स्क्वायर बना हुआ है, बना हुआ है। तो इट मीन्स कहीं ना कहीं जो आपकी लाइफ में 43 से लेकर 45 साल, अब देखो यहाँ मैंने क्या वर्ड बोला था कि आप जिस घर में रह रहे हो वो फ्लोर वाइज है। इसको देखकर मैंने कहा था कि फ्लोर वाइज होना चाहिए। क्यों मैंने ये फ्लोर वाइज वाला वर्ड जो था यहाँ पर यूज़ किया? अब ध्यान से समझो कि मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कोई पीछे से रेखा निकली है, यहाँ पर एक स्क्वायर है, ऊपर निकली है, एक ये रेखा बनी। मैंने कहा यार ये तो जो कंसर्न होता है ये फ्लोर वाइज होता है, ऊपर वाले पर कोई दिक्कत आएगी क्योंकि ये रेखाएं इंडिकेट कर रही हैं। अब यहाँ पर ये पिक्चर क्लियर नहीं है, ये एक रेखा दिखा रही है खर्चे की, बीमारी की, समथिंग की, जिम्मेदारियों की, ठीक है। तो कुछ ऐसी घटनाएं घट सकती हैं जिस पर आप पे ज़्यादा प्रेशर आ जाए, जिम्मेदारियां आप पर पड़ जाए इस टाइम पीरियड पर, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ कोई ना कोई जो ऊपर रह रहा है, आपने, मैंने कहा कौन रह रहा है ऊपर, ऊपर कौन रह रहा है? सर मैं भी रह रहा हूँ और मेरा भाई भी रह रहा है। मैंने कहा क्या दोनों की चूल्हे अलग हैं? हाँ, नहीं अभी तो नहीं है। मैंने कहा क्या अलग रहते हैं? नहीं। तो यहाँ मुझे कंफ्यूजन है, पर लेकिन यहाँ इतना कह सकता हूँ कि एक्टिविटी यही कुछ होगी क्योंकि ये एक ग्रेविटेशनल फोर्स का निशान लगा हुआ है।
ग्रेविटेशनल फोर्स का निशान लगा हुआ है बयालीसवें साल पर, तो रिश्तों में कुछ ना कुछ है। तो ये इसलिए कह रहा था इस पे क्रॉस है, तो आपने ध्यान रखना है। और इन्हें देखकर कह रहा था कि कोई आपकी बिल्डिंग जिसमें आप ऊपर और नीचे, और आपने कहा हाँ हाँ वो है और हम रह रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ समझ आ गई, आ गई। तो यानी इन समय तक आपने बिजनेस नहीं करना, क्योंकि ये रेखाएं ज़्यादा डार्क चल रही हैं, ये खर्चे की रेखा है, हेल्थ इश्यूज है। तो छियालीस साल तक तो आपको जिम्मेदारियां भी संभालनी पड़ेंगी और सारी चीज़ें होंगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसमें कोई घर की एक्टिविटीज़ तो ज़रूर हो रही है, ये तो श्योर हूँ तैंतालीस से छियालीस साल के बीच में। और यहाँ पर आपने बिजनेस नहीं करना तो जॉब करनी है ना। अब जॉब में क्या करना है वो समझ लो। पहले पास तो आपने चौंतीस पैंतीस में ये अच्छी रेखा है आपके बिजनेस, आपकी जॉब के प्रति, बिजनेस नहीं करना। और यहाँ सैंतीसवें साल पर चेंज करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन चालीस पे नहीं करोगे, क्योंकि चालीस इकतालीस पर खर्चे की रेखा एक्सपेंडिचर है। बयालीस ये से निकालने की कोशिश करो, बयालीस से लेकर आपकी लाइफ में पैंतालीस साल तक कुछ बीमारी की रेखाएं भी आ रही हैं घर पर, जो कि छियालीस साल तक चलेंगी, ये रही, ठीक है, ये चीज़ समझ आ गई। अब इस बीच में आपकी लाइफ में यहाँ तक मैंने कहा है कि जॉब का कंसर्न आपका चल रहा है, लेकिन अभी और खींच सकते हो। अगर काम कर रहे होते, अगर बिजनेस कर रहे होते, तो ये जो टाइम पीरियड है ये थोड़ा सा आगे तक रेखा जा रही है, तो ये अड़तालीस साल तक उस काम को खींचते, लेकिन छियालीस से एक नया काम शुरू करते, छियालीस से ही एक नया काम शुरू करते, और वो जो था वो सैंतालीस अड़तालीस साल तक पिछला वाला काम वो खिंचता। ये चीज़ समझ आ गई, ये इसलिए लिखा था। तो अब छियालीस पर अगर जॉब छोड़नी है तो उसे मत छोड़ना, उसे सैंतालीस अड़तालीस तक खींच कर रखना, ये कहना चाह रहा था। अब नीचे रेखाएं निकली, ये नीचे निकली, अब ये खर्चे भी कराती हैं, सब कुछ कराती हैं, ठीक है, तो इन चीज़ें का भी ध्यान रखना है। लेकिन कोई रेखा जब इसके साथ मिलने की कोशिश करती है तो वो प्लस पॉइंट भी होता है। तो आपने ध्यान देना है इस टाइम पीरियड पर एक खर्चे से रिलेटेड थोड़ा सा हाथ पकड़ के चलना है, ये चीज़ समझ आ गई। अब यहां पर मैंने कहा है कि अगर काम किया जाए तो किया जा सकता है, यानी इस टाइम पीरियड से कोई बिजनेस शुरू किया जा सकता है, इतना तो रिस्क लेना पड़ेगा, ठीक है ना, इतना तो लेना पड़ेगा, क्योंकि ये वाला टाइम पीरियड छियालीस से मैंने कहा जो काम सैंतालीस अड़तालीस अब आप, आप काम कर रहे हो, ये उनचास साल तक, यहाँ तक, यहाँ तक ये जो रेखा चल रही है उनचास साल तक ये रेखा जो है आपका समय जो है वह ठीक चलेगा।
ठीक है, ये ठीक चलेगा। इसी ठीक वाले पर थोड़ा सा खर्चे ज़्यादा चल रहे हैं, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप जॉब टाइम अगर लेना है जॉब कर लो, इस टाइम पीरियड पर बिज़नेस करना है, बिज़नेस में खर्चे ज़्यादा होंगे, और जॉब कर रहे होगे तो यहाँ बीमारी या समथिंग पे खर्चे तब भी निकल के आएंगे, ये देख लीजिएगा। ये कब तक सिलसिला रहेगा? ये उनचास है, पचास, इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, ये चौवन साल तक ऐसा रहेगा, जिसके अंदर यहाँ पर कुछ चिन्ह बने हुए हैं स्क्वायर के साथ, तो तिरपन और चौवन साल इन्वेस्टमेंट के आपके हो जाते हैं। तो तिरपन और चौवन साल इन्वेस्टमेंट का हो गया आपका। लेकिन यहाँ पर आपको दिक्कत आएगी छप्पनवें साल पर, केवल एक दिक्कत आएगी छप्पनवें साल पर, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर अब पिक्चर वैसे साफ नहीं आ रही है, पर लेकिन अब मैं थोड़ा सा आपको क्लियर पिक्चर पे दिखाता हूँ। देखो, मैं ये जो निकाल के लाया हूँ, ये जो टाइम पीरियड आ रहा था चौवन साल का आ रहा था, पचपन, छप्पन, सत्तावन, यहाँ पर थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी एक दिक्कत जरूर आएगी, ठीक है, सत्तावन साल पर, ठीक है। बाकी आपकी लाइफ में यहाँ देखो ये ये स्क्वायर बने हुए हैं, ये बने हैं, ठीक है, सैंतालीस, ये सत्तावन हो गया, यहाँ थोड़ा सा डार्कनेस दिख रही थी इसलिए अट्ठावन, उनसठ, साठ और इकसठ, ये इकसठ साल तक ये रेखा यहाँ पर ये वाली स्टॉप्ड हो रही है, इकसठ साल तक हो रही है जी, इकसठ साल। तो मैंने कह दिया कि इकसठ साल पर चेंज करोगे आप, ठीक है, इकसठ साल पर चेंज करोगे। अब ये रेखाएं यहाँ पर डेवलप हो चुकी हैं, यहाँ पर ये रेखाएं ये डेवलप हो चुकी हैं, ये यहाँ से लेकर आप ये आप आगे बढ़े, यहाँ से लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं, इस तरफ जा रहे हैं, तो आपने देखा ये वाली रेखाएं डेवलप हो रही हैं, हो रही हैं। तो it means आपकी लाइफ में इकसठ साल पर चेंज आएगा, और जो कि तिरसठ से सिक्सटी यानी सिक्सटी थ्री से सिक्सटी सेवन ये ठीक टाइम जाएगा। मैं दिखा देता हूँ, देखो ये रेखा यहाँ पर समाप्त हो रही है, ये यहाँ हो रही है, ये रेखा यहाँ पर जा रही है। जब ये नीचे जाती है तो कहता हूँ थोड़ी सी दिक्कत जरूर आती है, ये चौवन, ये सत्तावन, अब ये पतली सी रेखा यहाँ पर ये चल रही है, अट्ठावन, उनसठ, साठ, इकसठ, ये रेखा लगभग लगभग साठ इकसठ पे आ रही है।
ठीक है, तो वो पिक्चर की क्वालिटी पर है, बट लेकिन मेरे को साठ इकसठ पे कोई चेंज दिख रहा है। ठीक है, अब उसके बाद जो है टाइम पीरियड जो है वो ठीक है, यहाँ से ठीक टाइम चल रहा है, बस एक साल बासठ तिरसठ ये जो जो टाइम पीरियड है यहाँ ये निकल जाने दीजिए। उसके बाद चौंसठ पैंसठ छियासठ सतासठ यहाँ तक मैंने आपकी लाइफ में कह दिया कि वो ठीक चलेगा। और उसके बाद बहत्तर तक कहीं ना कहीं से आप अर्निंग करते हुए, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो या समथिंग हो या कुछ हो, लेकिन अपना बिजनेस अगर करना हो तो मैं आपको छियालीस साल से ओके कह रहा हूँ कि छियालीस साल से आप किया जा सकता है। ठीक है, छियालीस साल से किया जा सकता है। अदरवाइज तो आपकी उम्र जो है वो तो आपकी अगर कहूँ तो 82 83 के करीब करीब में आपको ये रेखा मुड़ के जा रही है, एंड then वो मुझे उससे ऊपर ही लग रही है, कोई दिक्कत नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब बात आती है बच्चे से रिलेटेड चीज़ों पर और आपका घर से रिलेटेड चीज़ों पर। अब उसको ज़रा आप देखो तो मैंने दो जगह आपको बोला है कि घर की फॉर्मेशंस के लिए, एक 40 और 41 पर भी बोला है मैंने आपको जहाँ खर्चे थे, और एक मैंने बोला था 43 से लेकर 46 साल जिम्मेदारियाँ, बट समथिंग घर से रिलेटेड चीज़ें जो हैं एक्टिविटीज़, ये तो वो रहा। अब मैं जब भी ये रेखाएं जब ये इसके साथ मैच होती हैं, मैं कहीं ना कहीं उनको भी रिफ्लेक्शन देता हूं कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड। अब यहाँ पर आपको फ़ायदा ये क्यों बनती हैं, ये बनती हैं कि आपको एक से अधिक प्रॉपर्टी का योग मिलेगा आपकी लाइफ में, कहीं ना कहीं पुश्तैनी प्रॉपर्टी या उससे भी फ़ायदा मिलेगा। एक ये हो गई और एक आप कहीं ना कहीं दूसरी चीज़ों को मिलाकर चीज़ें बनाना, ये वो चीज़ें होती हैं, वो तो ज़रूर बनेंगी। अब मुद्दा आता है विदेश में जाने का। विदेश में जाकर सेटलमेंट या समथिंग, ये रेखाएं तो है नहीं, ये रेखा तो है नहीं। अगर आप कहो कि वहाँ पर सेटलमेंट हो जाए या समथिंग हो जाए, वो वो मैं नहीं कह रहा कि यहाँ पर आप उसको ओके करो, लेकिन हाँ इतना कह सकता हूँ कि अगर आपने जाना हो तो कौन-कौन से टाइम पीरियड्स पर आपको आपके लिए विदेश के लिए कुछ अपॉर्चुनिटीज़ निकल सकती हैं, वो मैं बता देता हूँ। एक छत्तीसवां साल जो है चौंतीस पैंतीस सही जाएगा, छत्तीसवां साल गुड जाएगा। ठीक है, ये रेखा ऊपर की तरफ जा रही है, ये जाएगा। अब ये बच्चे के लिए तो मैं सारी चीज़ें ओके कह रहा हूँ कि समथिंग बच्चा तो है लेकिन है लड़की, है लड़की, ये चीज़ ध्यान रख लीजिएगा। मैक्सिमम टाइम पीरियड पर आपकी लड़कियां ही हो रही हैं, वो आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ कि इसमें रिस्क लेवल ज़्यादा है, रिस्क लेवल बहुत ज़्यादा है। आगे भी मुझे कोई साइन नहीं मिला लड़के का, बच्चे का तो मिल रहा है, लड़के का नहीं मिल रहा है, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। लेकिन रही विदेश की, तो मैं एक इस पॉइंट को और एक इस पॉइंट को, इसको मैं ज़्यादा अहमियत दे रहा हूँ क्योंकि ये रेखा इनके साथ टच होने की कोशिश कर रही है और ये रेखा इसके साथ टच होने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ पर छत्तीसवां, चालीस, इकतालीसवां साल और एक छियालीसवां साल, यहाँ पर पॉसिबिलिटी निकल रही है विदेश से रिलेटेड चीज़ों पर, ठीक है। एक इकतालीस हो गया, एक चौवालीस के करीब हो गया, तिरतालीस चौवालीस हो गया, ये वाली रेखाएं यहाँ से ऊपर। तो ये सब यात्रा रेखा हैं, यहाँ पर कुछ ना कुछ यात्राओं से रिलेटेड है। लेकिन मैं विदेश में आपको टिकने के लिए नहीं कह रहा कि वहाँ टिक जाओगे, लेकिन चीज़ें बनेंगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये रेखाएं बनी हुई हैं। आपको बिज़नेस करना था, बिज़नेस में नुकसान होने थे, मैं बचा रहा था। जब ये रेखा यहाँ होती है तो बिज़नेस करता है आदमी और घूमने के लिए जाता है, बस इतना समझ लीजिएगा। लेकिन मैं बिज़नेस के लिए रोक रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ छियालीस से किया जा सकता है। तो उस टाइम पीरियड से अगर करते हो और कुछ पैसा निकलता है तो बाहर जाते हो तो बहुत अच्छी बात है। ये है आपके हाथ की चीज़ें, ठीक है। और आपको आपकी लाइफ में बच्चों से आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन अड़तीसवें साल पर और जहां जहां मैंने आपको कहा है कि ये रेखा निकल रही है, यहां ध्यान रखना है। यानी बीमारी की रेखा, खर्चों की रेखा लगभग लगभग अगर कहूंगा तो ये छियालीस साल है, सैंतालीस, अड़तालीस, अड़तालीस साल तक तो आप पहले उन चीज़ों को देखोगे। उसके बाद भी थोड़ी थोड़ी रेखाएं जहां ज़्यादा दिख रही है वहां तो आपके खर्चे बने ही रहेंगे, ये तो निश्चित तौर पर है। तो कुछ बीमारी के लिए, क्योंकि ये रेखा निकलती है खर्चे बीमारी, खर्चे बीमारी, खर्चे बीमारी, लेकिन पिक्चर साफ नहीं है इसलिए कह रहा हूं, पर लेकिन निकल रही है इसलिए ध्यान रखना है, ठीक है। तो देखो ध्यान से देखना, ये नहीं है ये वाली खर्चे की, ये वाली आप ये वाली रेखा को मत मानिएगा, ये वाली रेखा नहीं है, ये सत्तावन साल है, यानी सत्तावन, छप्पन, पचपन, चौवन, तिरपन यहां तक नहीं है, ये ये रेखाएं नहीं है बीमारी की, ठीक है। बट लेकिन हाँ मैं ये कह सकता हूं ये रेखा है, एक ये रेखा, ये दो रेखा तो है, ये नहीं है, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना। ये है आपके हाथ का पूरा विश्लेषण। इसमें शुक्र आपका डिस्टर्ब है, शेयर मार्केट से थोड़ा सा दूर रहो, बीपी शुगर की बीमारी आपको लगेगी, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस लगेगा। आपका गुरु भी डिस्टर्ब चल रहा है, गुरु से रिलेटेड आपको उपाय करने पड़ेंगे, एक शुक्र के उपाय, एक गुरु के उपाय। थायराइड हो सकता है, लीवर की प्रॉब्लम, फैटी लीवर और यूरिन में इन्फेक्शन, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये दोनों ही आपके माउंट डिस्टर्ब चल रहे हैं। बाकी रही बात थोड़े बहुत कर्जे या समथिंग, लेकिन हाँ इतना मैं कह सकता हूँ विदेश जाओगे जरूर, विदेश जाओगे जरूर, ये रेखाएं तो इंडिकेट कर रही हैं। ये है आपके हाथ का पूरा विश्लेषण जिसके अंदर मैंने हर चीज़ को डालने की कोशिश करी थी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, उपाय ले लीजिएगा मुझे। धन्यवाद।